प्रियाग में कुम्ब था, उस कुम्ब में कवीर सहाब भी पहुंचे थे, सभी संत पहुंचते हैं तो, अपने अपने परंपरा से, सब अपने अपने गुरुजनों के छावनी में पहुंचते हैं, तो सारे संत और महें तो सारे भक्त पहुंचते हैं, मैं लगता है कि पूर कोई मेला नहीं हो सकता भक्तों की भारी भी काम करेगा और साथ में इनकी बुद्धित तिक्ष्ण है ये जरूर को उसने कोई टेक्निक दे देंगे रखते थी भैंगे उस समय सनान करने के लिए शाही सनान उसने का कि हम भी शाही सनान करेंगे चले भै कौन माना करेंगे करो तुम भी करो साथों संतों के साथ तुम जाना चाओ तुचलो संतों के साही सवारी निकली और वो भी साही सनान में सामिल हूँ सिकंदर लोदीब बदला हुआ था पहले जैसा नहीं था कबिर साहाब के जो चमतकार हुए उस दिन से वो डरा हुआ संतों को आदर देने लगा वहाँ स्लान कर रहते उसी समय एक बहती हुई लाश आई बहती हुई आई तो उनकी साथ में जो शेख आए थे उसने कहा कि साहब देखे कितना सुन्दर बालक है यह मर गया असमय में मारा गया बाशा को भी देख करके बड़ा हुआ बाशा ने कबिर साहब को ताना मारते वे उन्ही सेख्षे कहा कि यह साहब जो है पहुचे हुए है इनकी उस साहब से बात होती है यह चाहें तो इसको जिवीत कर सकते हैं आपस में ही कह रहे है कबिर साहब को सुना के कह रहे है कबिर साहब समझ गए कि ये चमतकार चाहता है ठीक है वाई कबिर साहब ने कहा कि ए बालक सुनो आजाओ कहां बहते वे जा रहे हो अभी तुम्हारा समय नहीं हुआ है मेरे पास आजाओ और वो लास के रूप में बालक जो बहरा था वो जीवीत हो करके खड़ा हो गया और कभीर सहाब पासा गया बार्शा के मुख से निकला कमाल कमाल हो गया कमाल हो गया कभीर सहाब ने उस बालक का नाम कमाल रख दिया यही कमाल है कमाल भी दोड़ प्रतिग्य पहले तो बड़ा लुंज पुंज रहता था धीली लंगोटी बहनता था कभी साब ने कहा है अपने लंगोटी कसकर बांदा करो तो उसने लंगोटी तो कसकर बांदी और इसका मतलब वो समझ गए कि दुरुजी कहते कि ब्रमचारी का पालन करो आज इवन ब्रमचारी होने का संकल लिया उसे हाँ एक बार जो है कमाल गया था तो ग्वालियर गए होए थे तो ग्वालियर के जो शेट थे उस शेट ने बड़ा स्वागत किया कमाल का कभीर साब के पुत्रे हैं और जातिस में कहा कि कुछ ये सब लेकिन उसने हाथ जोड लिया कुछ लिया नहीं तो जब ये सो रहे थे तो इनके पगड़ी में एक हीरा उसने छुप करके बान दिया ताकि कम से कम कुछ तो जाए हमारा धन पवित्र हो जाएगा इस भाव से दिया और जब वो आए लोट करके तो कमाल ने सद्गुरु कभीर को प्रणाम किया जब प्रणाम किया तो कभीर साहब का ध्यान उसके पगड़ी पर गया देखा कि उसमें चमक रहा हीरा तो कभीर साहब के मुख से निकला बूरा बंस कभीर का उपजा पुत्र कमाल क्या कहाँ बुड़ा बंस कबीर का उपजा बंस पुत्र कमाल और आये थे हरी भजन को ले आये घर माल क्या किया है तो समझ गए कि मुझे इसका मतलब कंचन का भी त्याग करना है कामनी का त्याग तो किया ही था अब कंचन का भी त्याग किया इतना दिड़ प्रतिग्य हो गए तब लोग कहते थे कि आधे भक्त कबीर और पूरे भक्त कमाल कबीर तो आधे भक्त रहे चलती चाकी वाली बात महलूम है चलती चाकी देखके दिया कबीरा रोय और दोई पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई उसकी माता ने क्या कहा था चलती चाकी देखके मत हो कबीर उदास और कीला से लागा रहे जो कीला से लागा रहेगा कबीर उसका कुछ बिगडेगा ने ये बाते जब उन्होंने सुनी तो उसने कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं है कीला से लागा रहे सो नक्टे कूचे होई होता है कि ने मता कुछ कचर सा जाता है कि ने जो चिपका रहता है कुछ ने कुछ पर तो देखना विशुद नहीं रहता कीला से लागा रहे सो नक्टे कूचे होई अरे दाना सोई सराहिये जो चटक से बाहर होई दाना सोई सराहिये जो चटक से बाहर होई हम तो वो है तो कमाल भी कमाल का था उनकी एक पुत्री जिसका नाम कमाली लग कहते न वो बास्ते में पुत्रे नहीं थी एक बार एक बादशाह वो मगद बिहार प्रांत के रहा मुगलों का जाहता लोग मुगली सब थे उस समय सब राजा बात्सा भो गए थे कुछ सामराज्य था हिंदुओं का इसे काशी नरेश में कभी काशी पर किसी मुगल का सासन नहीं हुआ काशी नरेश हमेशा बने रहे और उनके पुत्र का जो है दिहानत हो गया तो युवा था पुत्र फिर इसको पुत्र नहीं उसकी पुत्री उसकी कन्या का दिहानत हुआ तो उसको दफना दिया गया लिकिन उनके मन में था लोगों ने कहा था कि भारत में बहुत से सिद्ध संत हैं तो एक बार कभीर को बुलवाईए तो कबिर साहब को बुलावा भेजा कबिर साहब गए उन्होंने कहा कि हमने सुना रहे कि आपने कमाल को मुर्दे से जीवन्त कर दिया हमारी पुत्री को भी जीवित कर दिजी उनके आग्रह को ठुकरा नहीं सके कबिर साहब ने कहा कि अरी पुत्री तुम्हारे पिता बुला रहे हैं तुम जिवित होकर बाहर आजाओ जिवित नहीं हुई जिवित नहीं हुई अच्छ तुम खुदा के लिए बाहर आजाओ जिवित नहीं आई बाहर नहीं आई तब कहा कि तुम्हारे पिता कबीर बुला रहे हैं अब तुम बाहर आ जाओ इतना कहना था ओक कन्या जिवित हो करके बाहर आ गई अब जय हो जय हो जय घोशवा उस बाश्चा ने सोचा कि कन्या को हम घर ले जाएंगे लेकिन उसने मना कर दिया नहीं मैं तो असली पिता कबीर साहब के पास जाओंगी जिनोंने मुझे जिवित किया है तब ससमान बाश्चा ने उस कन्या को संद कभीर के चरणों में दे दिया